आज आपके सामने है English reader chapter six lawley road. Chapter के राइटर हैं rk narayan। और इस चैप्टर को शुरू करने से पहले हम इस चैप्टर की स्टार्टिंग की टू लाइंस पढ़ेंगे जो कि इसका इंट्रो है। इसमें लिखा हुआ है, India had recently achieve its independence from the British and the new government started to rename the roads and building after Indian personalities. Bharat, Bharat ने हाल ही में ही ब्रिटिश यानी अंग्रेजों से अपनी आज़ादी हासिल की थी और नई गवर्नमेंट ने भारत के महान लोगों के नाम पर रोड्स और बिल्डिंग्स के नामों को बदलना शुरू कर दिया। और जानने के लिए अब इस कहानी को शुरू करते हैं। For years people were not aware of the existence of municipality in Malgudi. कई सालों तक मालगुडी के लोगों को ये भी नहीं पता था कि म्युनिसिपैलिटी भी होती है। म्युनिसिपैलिटी जो यानी जो सड़कों नालों इनकी सफाई करती है, यानी देश में सफाई का काम करती है, उसी को म्युनिसिपैलिटी कर-, कहते हैं। और मालगुडी को इसके होने के बारे में कुछ पता नहीं था। The municipality keep itself in the background and remain so till the country got its independence. यहाँ तक कि म्युनिसिपैलिटी ने भी अपने आप को मालगुडी के लोगों के नज़रों से दूर रखा था, यानी उनकी जानकारी से दूर रखा था तब तक जब तक कि भारत का सब, भारत को आज़ादी नहीं मिल गई। But lo, behold, on 15th August 1947, they swept the street, cleaned the drains and hoisted flag all over the place. पर जल्द ही 15 अगस्त 1947 जब देश आज़ाद हुआ, उन्होंने सड़कों की सफाई की, नालों की सफाई की और हर जगह झंडे फहराए। But the municipal chairman said, I feel we have not done enough. यानी म्युनिसिपल के जो चेयरमैन हैं यानी हेड हैं, उन्होंने कहा कि मुझे लगता है कि हमने इस दिन कुछ ज़्यादा काम नहीं किया। नेक्स्ट नरेटर की लाइनें बताई गई हैं। नरेटर कहते हैं, I use to visit him almost every day trying to make a living out of news report to a paper which paid me 2 rupees for every inch of publish news. इस कहानी के जो नरेटर हैं वो कह रहे हैं कि मैं अक्सर म्युनिसिपल चेयरमैन से मिलने जाया करता था क्योंकि मुझे अपने अखबार में छप-, छापने के लिए कुछ न्यूज़ चाहिए होती थी। न्यूज़ छापने के लिए मुझे अखबार में हर इंच के लिए 2 रुपीज़ मिल जाया करते थे। मैंने म्युनिसिपल चेयरमैन से पूछा, I ask enough of what, कि आप कहना क्या चाहते हैं कि आपने कौन सा काम का, काम ऐसा है जो आपने नहीं किया है। तब म्युनिसिपल चेयरमैन कहते हैं, nothing to mark of the great event. इस महान का दिन पर यानी आज़ादी के इस महान दिन पर मैंने कुछ ज़्यादा महान मतलब कुछ ज़्यादा काम नहीं किया है, मुझे लगता है कि ये बहुत कम है। He sat broodly and then announce, came come with me, I am going to do something great. वो काफ़ी देर तक बैठे रहे और सोचते रहे। फिर उन्होंने घोषणा की कि चाहे जो हो जाए मैं इस महान दिन पर, दिन पर कुछ ना कुछ जरूर करूंगा। He called up an extraordinary meeting of the council and harangued them.
At once they decide nationalise the name of all the street and park in the honour of birth of independence. वो खड़े हुए और उन्होंने काउंसिल के सभी मेंबर्स को एक मीटिंग के दौरान बुलाया, एक मुलाकात की। अब देखिए काउंसिल क्या होता है, काउंसिल वो लोग हैं जो सलाह मशवरा करके, बातचीत करके एक दूसरे की सहमति से कोई निर्णय या फैसला लेते हैं किसी काम को करने का। तो काउंसिल के सभी मेंबर्स को बुलाया, उनके बीच बातचीत हुई, भाषणबाजी हुई और फिर आखिरकार वो इस फैसले पर आए कि सभी सड़कों और पार्कों के नाम भारत के नागरिकों के नाम पर, महान नागरिकों के नाम पर रख दिया जाए। यही हमारे भारत के संविधान के लिए एक सम्मान की बात होगी। At the corner of Lawley Extension and market there used to be a statue. Lawley Extension ये एक जगह है और मार्केट वहाँ पे लगने वाली एक मार्केट, इसके कोने में एक स्टैचू था, एक मूर्ति थी। People had so got so used it that never bother to ask who it was और इवन टू लुक अप। यानी सभी लोग उस मूर्ति के इतने आदी हो चुके थे, लोगों को इतनी आदत हो चुकी थी उस मूर्ति की कि कभी किसी ने ये जानने की कोशिश नहीं की ये मूर्ति है किसकी, या कभी भी उसकी चेहरे की ओर देखने की कोशिश भी नहीं की। It was generally use by the bird as a perch. इसका अक्सर इस्तेमाल पक्षियाँ अपने बैठने के जगह के रूप में किया करती थी। The chairman suddenly remember that it was the statue of Sir Frederick Lawley. Chairman को जल्द ही अचानक याद आया कि ये मूर्ति तो सर फ्रेडरिक लोली की है। The extension had been named after him, और इस जगह का नाम भी सर फ्रेडरिक लोली के नाम पर ही रखा गया था। Now it was change to Gandhinagar and it seem impossible to लो कीप लोली स्टैचू एनी लॉन्गर। लेकिन अब इस लोली एक्सटेंशन का नाम गांधीनगर में बदल चुका था और अब इस गांधीनगर में लोली सर फ्रेडरिक लोली की मूर्ति ज़्यादा समय रहने रखने के लिए नामुमकिन थी, अब इसको नहीं रख सकते थे। The council unanimously resolve to remove it. सभी काउंसिल के जो मेंबर्स हैं उन्होंने सबकी एक दूसरे की सहमति से इसे यहाँ से हटाने का फैसला कर लिया। Next morning, the next morning the council with the chairman surrounded with the statue triumphantly. मतलब एक जीत की खुशी मनाते हुए अगली सुबह काउंसिल के सभी मेंबर और चेयरमैन उस स्टैचू के आसपास खड़े थे। लेकिन they now realise their mistake, पर लेकिन उन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ। क्या गलती का एहसास हुआ? The statue tower twenty feet above the man and seems to arise from a pedestal of molten lead. जिस मूर्ति को वह यहाँ पर हटाने के लिए आए थे वो उनकी उनसे करीबन 20 फीट की ऊंचाई पर थी और उसका नीचे का हिस्सा यानी उसकी नींव जहाँ जो जमीन में गड़ी है वो पिघले हुए कांच के, पिघले हुए कांच से जो है मजबूती से जमीन में लगाया हुआ था, मतलब बड़ी मजबूती से उसकी नींव रखी गई थी।
It stood with a firmness of mountain, but it made them only firmer in their resolve. ये मूर्ति बड़ी ही दृढ़ से, बड़ी ही कठोर तरीके से जमीन से पहाड़ की तरह जुड़ी हुई थी, लेकिन इससे लोगों का इरादा और ज़्यादा बढ़ गया। उन्होंने ठान लिया, क्या ठान लिया? It was going to mean blasting up the part of the town for the purpose, they would do it. इन्होंने काउंसिल मेंबर्स और चेयरमैन ने यह फैसला कर लिया, अगर इस टाउन का, इस नगर का एक हिस्सा भी हमें तबाह करना हो इस मूर्ति को हटाने के लिए, तो वो इस मूर्ति को तब भी हटा कर रहेंगे। For they unearthed a lot of history about Sir Frederick Lawley. उन्होंने सर फ्रेडरिक लोली के इतिहास के बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी इकट्ठी की। He was a combination of Attila, Sir the scourge of Europe, Nadir Shah with the craftiness of Machiavelli. यानी उन्होंने जब सर फ्रेडरिक लोली के इतिहास के बारे में जाना तो उन्हें पता चला कि ये यूरोप के निर्दयी इंसान अटीला की तरह है। स्कर्ज मतलब जो तानाशाह लोगों पर अत्याचार करता है, तो बिल्कुल उसकी तरह अटीला की तरह था जो यूरोप में शासन था, और वैसे ही जैसे ही नादिर शाह जो एक बड़ा ही षड्यंत्रकारी था, तो इनका एक मिश्रण था, इन्हीं की तरह ये भी सर फ्रेडरिक लोली थे। Next page. People drop their normal occupation and loiter around the statue, wondering how they could have tolerated it for so many years. Peoples यानी लोग सभी अपने काम को छोड़कर उस स्टैचू के आसपास मंडराने लगे, ये सोचने लगे कि क्यों वो इतने सालों से इस मूर्ति को बर्दाश्त कर रहे थे। The gentleman seems to smile mocking at them now with his arm locked behind and his sword dangling from his belt. ये जेंटलमैन यानी ये मूर्ति सर फ्रेडरिक लोली की, ऐसा लग रहा था कि जैसे ये लोगों की तरफ देखकर मुस्कुरा रही हो, उनका मजाक बना रही हो। इसकी मूर्ति के हाथ पीछे की तरफ थे और इसकी बेल्ट से एक तलवार भी लटकी हुई थी। There could be no doubt they, that he must have been the worst tyrant imaginable. इसमें कोई शक नहीं है कि ये अपने समय का सबसे बड़ा अत्याचारी रहा होगा। The true picture with breeches, wig and white waistcoat and the hard determined look, all of has been hateful familiar in the British period of Indian history. कि ब्रीचेस, ब्रीचेस होती है एक शॉर्ट पैंट उस समय पहनी जाने वाली, विग, विग मतलब नकली बाल जो सफ़ेद रंग के नकली बाल होती हैं, वाइट वेस्ट कोट एक पहनने कपड़ा, अ, कोट की तरह एक पहनने वाला कपड़ा, ये सारी जो निशानी है। और साथ ही चेहरे पर एक लुक, एक डिटरमाइंड, एक दृढ़ संकल्प वाला एक लुक, ये सारे वो निशानी है जो इंडिया हिस्ट्री में, भारत के इतिहास में ब्रिटिश लोगों से नफरत की जाने वाली चीज़ें हैं। मतलब ब्रिटिश, अ, इंडिया के इतिहास में जिन ब्रिटिश लोगों से सबसे ज़्यादा नफरत की जाती है उनकी ये सब चीज़ निशानी है। बिल्कुल यही सारी निशानी सर फ्रेडरिक लोली में थी। They shuddered when they thought that thought of the fate of their ancestor who had to bear the tyrannies of this man.
ये सोचकर कि अपने पूर्वजों के बारे में सोचकर वो कांप उठते थे सभी लोग, ये सोचकर कि किस तरीके से इस आदमी ने उनके पूर्वजों पर अत्याचार किया होगा। Next, the municipality called for tenders. Tenders होता है एक रोजगार देना। तो यहाँ पर म्यूनसिपैलिटी ने टेंडर भेजे, यानी लोगों को प्रस्ताव भेजा कि अगर आप इस मूर्ति को हटाते हो तो आपको कितना पैसा चाहिए। और डजन, डजन होता है बारह, गिनती में बारह। बारह कॉन्ट्रैक्टर ने इस मूर्ति को हटाने के लिए और इस मूर्ति को हटाकर म्युनिसिपल ऑफिस में लगाने के लिए अपनी अपनी न्यूनतम आय भेजी कि उन्हें कितना पैसा चाहिएगा इसको हटाने के लिए। The lowest standing at the at fifty thousand rupees, इसको हटाने के लिए जो सबसे कम दाम बताए गए वो थे पचास हजार रुपये। Where they were already worried about about the housing of it. साथ ही म्यूनसिपैलिटी के जो लोग थे वो इस बात से भी चिंतित थे कि इसको हटाकर रखने की कौन सी जगह होगी। The chairman thought it over and told me, why don't you take it yourself? I will give you the statue for free if you do not do not charge us anything for removing it. Chairman ने काफ़ी समय तक इसके बारे में सोचा और फिर मुझसे कहा, किससे? नरेटर से कहा कि क्यों ना तुम इसे अपने साथ ले जाओ। अगर तुम इस स्टैचू को हटाने के लिए, इसकी जगह से हटाने के लिए कोई चार्ज, कोई पैसा नहीं लेती हो तो मैं इस स्टैचू को भी तुम्हें फ्री में दे दूंगा। I had thought till that the only my municipal friend were mad, but now I found I could be just as mad as they. तब तक तो मैं यही सोचता था कि मेरे म्युनिसिपल दोस्त, म्युनिसिपल में काम करने वाले जो दोस्त हैं यही पागल है, लेकिन मैंने पाया कि मैं भी इनसे, इन्हीं की तरह पागल हूँ, क्योंकि मैं जल्द ही I began to calculate the whole affair a pure investment. मैं जल्द ही इस मामले की, के बारे में फ़ायदे के रूप में इसकी कैलकुलेशन करने लगा कि मुझे कितना फ़ायदा होगा इसे हटाने के। Suppose it cost me five thousand rupees to dislodge and move the statue. मान लीजिए इस मूर्ति को हटाने के लिए और दूसरी जगह पर लगाने के लिए मुझे पचास हजार रुपये का खर्च आए। And I sold it metal for six thousand, और मैं इसे लोहे के भाव छः हज़ार में भेज दूँ तो मुझे कितना फ़ायदा होगा। About three tons of metal might fetch anything. करीबन तीन टन का जो ये मेटल है जिसकी ये मूर्ति बनी हुई है, तीन टन के मेटल की, इससे तो बहुत कुछ प्राप्त हो सकता है। या फिर और I could probably sell it to the British British Museum और वेस्टमिनिस्टर एबी, या फिर मैं इसको ब्रिटिश म्यूजियम में बेच सकता हूँ, वेस्टमिनिस्टर को बेच सकता हूँ। I saw myself throwing up the up country paper job. मैंने पाया कि मैं जल्द ही ऐसा काम करने पर मुझे पेपर जॉब यानी अखबार में करने वाले इस काम को करना नहीं पड़ेगा। The council had no difficulty in passing a resolution permit me to take the statue away. Council यानी काउंसिल के जो मेंबर्स थे उन्होंने मुझे इस मूर्ति को ले जाने के लिए जो अनुमति थी उसे पास करने के लिए कोई कठिनाई नहीं हुई। उन्होंने बड़ी आसानी से ये मुझे मूर्ति हटाने के लिए एक पास जारी कर दिया। I made elaborate arrangement for this task. मैंने इस काम के लिए सारी तैयारी कर ली थी। I borrowed money from my father in law promising promising him a fantastic rate of interest. मैंने अपने फादर इन लॉ यानी अपने ससुर जी से कुछ पैसे उधार ले लिए और उन्हें वादा भी किया कि अच्छे खासे इंटरेस्ट के साथ मैं उन्हें पैसा लौटा दूंगा। I required a team of 50 coolies to hack the pedestal. मैंने करीबन 50 लोगों की, मजदूरों की टीम जमा की जो इस मूर्ति की नींव को नीचे से हटाने का काम करेंगे। I stood over them like a slave driver and keep shouting instruction. मैं उनके साथ खड़ा रहता जैसे कि कोई गुलाम के साथ उनका मालिक खड़ा रहता है और उनसे आदेश देकर उनसे काम कराता है। They put down their implement at 6 in the evening and return at their attack early next day. वो अपने औजारों को, अपने इंस्ट्रूमेंट्स को, अपने औजारों को लगभग शाम के 6 बजे रख देते और फिर अगले दिन दोबारा से इस काम पर लग जाते। We hacked for 10 days. मैंने, हमने इसको मूर्ति को हटाने के लिए 10 दिन तक काम किया। No doubt we success in chipping the pedestal here and there. इसमें कोई शक नहीं था कि हमने उस मूर्ति की नींव यानी नीचे वाले स्तर पर इधर से उधर कुछ दरारें तो ला दी, बट that was all, बस इतना ही हुआ। The statue showed no sign of moving. लेकिन मूर्ति को उस जगह से हटने का कोई संकेत नहीं था। मूर्ति अपनी जगह से हिल भी नहीं पा रही थी, बस छोटी मोटी दरारें ही आ पाई थी। At this rate I feared I might become bankrupt in a fortnight. देखिए फोर्टनाइट होता है 2 वीक का समय, 14 दिन का समय, कि मुझे शक था कि ऐसा ही चलता रहा तो 14 दिन के अंदर मैं तो बर्बाद हो जाऊंगा। I receive permission from the district magistrate to acquire a few stick of dynamite. मैंने डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट से कुछ डायनामाइट लेने की अनुमति ले ली और उन डायनामाइट्स को लगा दिया। Cordoned off the area and lightened the fuse. मैंने उस एरिया को भी खाली करा दिया जहां पर इन डायनामाइट को जलाया जाएगा, मूर्ति को तोड़ा जाएगा, और फिर इस, इन डायनामाइट को जलाया। I brought down the knight from his pedestal without injuring any limbs. बिना किसी चोट पहुंचाए, हाथ पैरों को बिना किसी तरीके से चोट पहुंचाए मैंने इस मूर्ति को इसकी नींव समेत नीचे गिरा दिया बिना किसी नुकसान के। ट्रांसपोर्टिंग वाज अ नाइटमेयर। अब इसे दूसरी जगह पर ले जाना, ट्रांसपोर्ट करना यानी दूसरी जगह पर ले जाना एक नाइटमेयर यानी एक बुरे सपने की तरह था। It took me 3 days to reach the house with my booty. मुझे मेरी इस जीत की निशानी के साथ मेरे घर पहुंचने में मुझे 3 दिन का समय लगा। It was stretched out on a special design carriage down by several bullocks.
इसे एक अलग ही तरीके की डिज़ाइन की गई बुलक मतलब बैलगाड़ी के साथ कई सारी बैलों के साथ खींच कर ले जाया गया। The confusion brought about my passage along Market Road, the insistent shouting instruction I had to be given, the blinding heat of the day, Sir Frederick carriage come to halt at every inconvenient spot and angle, moving neither forward or not backward. ले जैसे कि मैं इसे मार्केट की रोड से ले जा रहा था तो वहाँ बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न, बहुत ज़्यादा भ्रम पैदा हो गया, क्योंकि मुझे लगातार चिल्लाना पड़ता था, इंस्ट्रक्शन देने पड़ते थे कि इधर मुड़ो उधर मुड़ो। साथ ही दिन की अंधाधुंध अंधाधुंध गर्मी ने भी मुझे परेशान कर रखा था और हर एक इनकन्वीनियंट मतलब एक हर एक जगह पर, ऐसी जगह पर सर फ्रेडरिक की ये गाड़ी जिसमें इनको ले जाया जा रहा था वो हमेशा ऐसी जगह पर फंस जाती जहाँ पर ना तो इसे पीछे ले जाया जा सकता था और ना ही आगे। इन सभी परेशानियों के साथ all this was a nightmare I wish to pass over. ये सारा बिल्कुल डरावने सपने की तरह था जिसे मैं चाहता था कि जल्दी से जल्दी बीत जाए। I mounted guard over him on the road side at night. रात के समय मुझे इस रोड के किनारे इस मूर्ति की देखभाल भी करनी पड़ती। As he lay on his back staring at the star, I felt sorry for him. जैसे कि ये मूर्ति उल्टी तरफ से पड़ी होती थी और इनका चेहरा सितारों की तरफ होता था, तो मुझे इन्हें देखकर बड़ा ही दुखी महसूस होता था, मतलब इन्हें देखकर बहुत ही बुरा लगता था कि क्या हालत हो चुकी है आज इस मूर्ति की। In due course he was safely loaded in my house. जल्द ही ये मेरे छोटे से घर में सुरक्षित पहुँचा दिया गया। His head and shoulder were in the front hall and the rest of his stretch out in the street throughout the door. इसका सिर और शोल्डर मेरे घर के फ्रंट होल में था और बाकी का जो शरीर है वो खींचकर दरवाजे से बाहर सड़कों तक पहुँच रहा था। The municipal council pass a resolution thanking me for my service. Municipal council ने मुझे मेरी इस काम के लिए शाबाशी देते हुए मुझे एक धन्यवाद का प्रस्ताव भी भेजा। I wired the news about the statue to my paper. मैंने इसकी खबर अपने अखबार में भी छपवा दी। A week later the chairman came to my house in a state of state of agitation. एक हफ्ते बाद चेयरमैन मेरे घर पर आए, बड़े ही निराशा के साथ, बड़े ही दुखी भाव में। I seated him in the chest of the tyrant. मैंने उस अत्याचारी यानी उस मूर्ति के ऊपर चेयरमैन को बैठाया। He said, I have a bad news for you. I wish you had not sent up that news item from the statue about the statue. कि मेरे पास तुम्हारे लिए एक बहुत बुरी खबर है, काश तुम इस मूर्ति की खबर अखबार में तुमने नहीं छपवाई होती। See this, he held out sheaf of telegram. उन्होंने टेलीग्राम के कुछ पर्चे निकाले। They were from every kind of historical society in India. ये भारत के अलग अलग सामाजिक इतिहासकारों की तरफ से आए थे। All protesting against the removal of the statue, और सभी इस मूर्ति के हटाए जाने का विरोध कर रहे थे। We had all been misled about Sir Frederick Lawley of the statue was a military government who had been settled down here after the mutiny. Chairman ने बताया कि हमने सर फ्रेडरिक लोली के बारे में गलत समझ लिया, ये तो एक मिलिट्री गवर्नमेंट थे, यानी सेना के एक जनरल थे जो यहाँ पर तब आए थे जब यहाँ पर विरोध हुआ था, विद्रोह हो गया था, लड़ाई झगड़े चल रहे थे। He almost build the town of Malgudi. उन्होंने मालगुडी के ज़्यादातर नगरों को ही बसाया था, उन्होंने ही मालगुडी के ज़्यादातर नगरों को बसाया। He stabilize here the first cooperative society for the whole of India. उन्होंने ही भारत की सबसे पहली कोऑपरेटिव सोसाइटी को यहाँ पर बसाया। And the first canal system by which thousands of acre of land was irrigated from the Sarayu. और सबसे पहली कैनल जिस, जिसकी मदद से हजारों एकड़ की जो ज़मीन है उन्हें इरिगेशन यानी सिंचाई, खेती की सिंचाई के लिए पानी मिलता है सरयू नदी से, उसके लिए उन्होंने कैनल सिस्टम भी उन्होंने ही बनाया। ठीक है। He was stabilized this, he was stabilized that. He died in the great Sarayu flood which attempt to save the life of villager on its bank. देखिए सरायू एक नदी का नाम बताया गया यहाँ पे, या तो यहाँ बताया कि उन्होंने ये काम किया, इन्होंने ये काम किया, वो काम किया, और आखिरकार सरायू की में आई एक बाढ़ के कारण लोगों को बचाते हुए, गांवों के लोगों को बचाते हुए वो उन्होंने अपनी जान दे दी। In one of his dispatch he was said to have declare, उनके एक भाषण में उन्होंने ये भी कहा, Britain must quit India some day for his own goods, कि ब्रिटेन यानी अंग्रेजों को जल्द ही भारत को अपनी अच्छाई के लिए छोड़ देना चाहिए। The chairman said the जल the government had order us to reinstate the statue, कि चेयरमैन ने ये भी बताया कि अब हमें गवर्नमेंट ने ये आदेश दिए हैं कि उस मूर्ति को फिर से वहीं पर दोबारा लगा दिया जाए। तो यहाँ ये स्टोरी यहाँ पर ख़त्म होती है। आप, आप सोचिए कि आखिर में क्या हुआ होगा, कि कैसे नरेटर को कितना बड़ा सदमा लगा होगा जिन्होंने इतने पैसे खर्च करी और इतनी मेहनत कर दी स्टैचू को यहाँ लाने में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। question answer का अब पहले ही अपलोड हो चुका है, जिसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा, या फिर इस वीडियो के आखिर में एक, अ,